पैसे से तो हर कोई प्लांट परचेज़ करता है, लेकिन अगर कोई गिफ्ट में आपको पौधों के साथ साथ गमले भी गिफ्ट करे तो तो हमारी बल्ले बल्ले हो जाती है। तो कुछ ऐसे ही मेरे साथ भी हुआ है फ्रेंड्स। कल शाम को मेरी एक फ्रेंड ने मुझे अपने घर में इनवाइट किया और वहाँ जाके मैंने देखा कि इतने सारे पौधे उन्होंने मेरे लिए रखे और पौधों के साथ साथ फ्रेंड्स उनके रूट्स भी ग्रो हुए हैं, तो देख के मुझे काफ़ी खुशी हुई है। कुछ पौधे इनमें से ऐसे भी हैं फ्रेंड्स जो मेरे गार्डन में नहीं है, फर्स्ट टाइम मैं इनको ऐड करूँगी। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से पौधे मेरी फ्रेंड ने मुझे गिफ्ट किया है। तो आप वीडियो देखते देखते चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो सबसे पहला जो प्लांट मुझे दो मिला है ये है कश्मीरी रोज़। इसमें फूलों के साथ साथ फ्रेंड्स रूट्स भी ग्रो है। ये देखिए दोनों कटिंग में रूट्स आप देख सकते हैं। तो उन्होंने कटिंग बहुत पहले लगा रखा था क्योंकि अभी वन हाफ मंथ पहले वो हमारे गार्डन आए थे और मैंने बहुत सारे प्लांट्स उनको गिफ्ट किया था। तो उन्होंने नोटिस किया होगा कि मेरे पास गुलाब के जो ये प्लांट है ज़्यादा बारिश की वजह से कश्मीरी रोज़ के दो प्लांट मेरे ख़राब हो गए थे, तो उन्होंने ध्यान में रखते हुए ये दो प्लांट मुझे गिफ्ट किया है, तो मुझे काफ़ी खुशी हुई है। दूसरा जो प्लांट मेरे गार्डन में नहीं था फ्रेंड्स, इसे लेडी पाम कहते हैं और लेडी पाम के भी बहुत सारे बेबी प्लांट आसपास से ग्रो हो जाते हैं, तो उन्होंने इस तरीके से निकाल के दिया है मुझे ये प्लांट की विथ रूट सहित मुझे मिल गया है। काफ़ी हार्डी ये प्लांट होता है फ्रेंड्स, फर्स्ट टाइम में ऐड करके इस प्लांट को बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और इसके लिए फ्रेंड्स आप किसी भी छोटे से पॉट का यूज़ कर सकते हैं। जब ये प्लांट धीरे धीरे बढ़ जाता है, इसके आसपास से बहुत सारे बेबी प्लांट ग्रो होते हैं, तब आप इस पौधे को बड़े से पॉट में शिफ्ट कर सकते हैं। इंडोर आउटडोर दोनों साइड रखने वाला ये प्लांट होता है। साथ ही मुझे ये गुलदावदी की बहुत सारी कटिंग से उन्होंने दिया है। ये जो कलर है फ्रेंड्स है ये डार्क रेड कलर है, काफ़ी सुंदर लगते हैं इनके फ्लावर जब खिलते हैं। तो आगे तो फ्रेंड्स इसी का टाइम आने वाला है विंटर सीजन, तो इस टाइम अगर आपको कोई ऐसे कटिंग से मिल रहा है तो आप ज़रूर लगाएं फ्रेंड्स। गुलदावदी की कटिंग बहुत जल्दी ग्रो हो जाती है और मैं इसे आज ही लगा दूंगी फ्रेंड्स, क्योंकि इस टाइम थोड़ी सी धूप भी हो रही है और बारिश भी हो रही है, तो बारिश का फ़ायदा उठाते हुए मैं इन सारे कटिंग्स को बहुत जल्दी ग्रो कर लूँगी। इसी के साथ एक बहुत ही खूबसूरत सा मुझे पौधा मिला है, ये है ड्रिफनबेकिया। और ड्रिफनबेकिया आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, उन्होंने गमले में लगा के मुझे दिया है। काफ़ी अच्छी ग्रोथ है इस पौधे की। उनके पास जो ये पौधा है फ्रेंड्स, उन्होंने ग्राउंड में लगा रखा था, तो ग्राउंड में लगाने की वजह से फ्रेंड्स ये बहुत काफ़ी बड़ा एक पौधा हो गया था इसका मदर प्लांट, और उसके आसपास से ढेरों सारे बेबी प्लांट ग्रो हुए हैं। तो उन्होंने एक पीस ये पॉट में लगा के रखा था, तो मुझे इस पौधे को ग्रो करने की ज़रूरत भी नहीं है। काफ़ी हेल्दी ये पौधा है, इंडोर आउटडोर के लिए काफ़ी अच्छा ये पौधा होता है फ्रेंड्स। तो इस पौधे के लिए मैं अपनी फ्रेंड को thank you बोलना चाहती हूँ।
अगला जो मुझे पौधा मिला है ये है हार सिंगार। हार सिंगार का मेरे पास एक भी पौधा नहीं है फ्रेंड्स, लेकिन कटिंग मुझे देखिए कितने सारे मिले और सारे हेल्दी कटिंग्स है, ये देख सकते हैं आप। ऊपर की ब्रांच की कटिंग दिया है फ्रेंड्स, इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखें। जब कभी भी आप अपने किसी भी रिलेटिव या फ्रेंड सर्कल से कटिंग से लेके आ रहे हैं तो ऊपर की टिप की कटिंग होनी चाहिए और जो कटिंग्स आपको मिल रहे हैं वो हेल्दी ज़रूर होना चाहिए। वो बहुत जल्दी लग भी जाते हैं, फिर हमारी कटिंग से फेल भी नहीं होती है। अगला जो कटिंग मुझे मिला है फ्रेंड्स है, ये ड्रेसिना की एक वैरायटी है और इन्होंने विथ रूट सहित मुझे ये इतना बड़ा सा एक प्लांट दिया है। तो इस प्लांट को पाके भी मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। एवरग्रीन रहने वाला ये पौधा होता है, ज़्यादा इसकी देखभाल करने की हमें ज़रूरत भी नहीं होती है। और ये गुड़हल की कुछ कटिंग से मिले हैं फ्रेंड्स। ये ऑरेंज कलर का हाइब्रिड का गुड़हल है, तो दो ब्रांच उन्होंने मुझे गिफ्ट किया है। और इस साइड ये जो गुड़हल है फ्रेंड्स, जिनके वेरीगेटेड लीव्स हैं, इसके लीव्स की वजह से मैं इस गुड़हल को ऐड करना चाहती हूँ अपने गार्डन में। ये जो दो छोटे छोटे से बेबी प्लांट हैं फ्रेंड्स, इसे मैंने पानी में अभी रखा है क्योंकि इनके रूट्स काफ़ी हेल्दी ग्रो हुए हैं और अभी मेरे पास टाइम नहीं है, पहले मैं वीडियो शूट करूँगी, उसके बाद शाम को मैं इन पौधों को लगाऊँगी, इसीलिए इसे मैंने पानी में रखा है। इस पौधे का नाम तो मुझे नहीं पता, लेकिन इसमें परमानेंट फ्लावर खिलते हैं फ्रेंड्स, येलो कलर के। काफ़ी सुंदर सा ये पौधा था तो मैं लेके आई हूँ। पहले मैं अपने गार्डन में ऐड करती हूँ, फिर मैं जब ये पौधा बड़ा हो जाएगा तो इसकी फ्लावर से मैं आपको दिखाऊंगी। ये सुंदर सी लीव्स वाला जो पौधा है ये एक क्रोटन की वैरायटी है, काफ़ी सुंदर दिखने वाला इनके लीव्स है। इनकी लीव्स जब स्टार्टिंग होती है तो ग्रीन कलर हो जाता है और धीरे धीरे ये ब्लैक कलर में हो जाता है। काफ़ी सुंदर लगा मुझे ये पौधा, तो मैं दो कटिंग से लेके आई हूँ और दोनों कटिंग से देखिए ऊपर की टिप की कटिंग है और एकदम हेल्दी ब्रांच है। ये क्रोटन मेरे पास हालांकि है फ्रेंड्स, फिर भी उन्होंने मुझे एक कटिंग दे दिया है, तो मैं इस पौधे को भी लेके आई हूँ। और साथ में फ्रेंड्स ये गुड़हल की दो वैरायटी है और इसमें वाइट कलर के फ्लावर से खिलते हैं, काफ़ी सुंदर ये गुड़हल होती है। ये वाइट कलर का मेरे पास था नहीं फ्रेंड्स, तो इसके भी दो कटिंग से मैं लेके आई हूँ। काफ़ी बड़े ब्रांच उन्होंने दिया है, लेकिन मैं इसे कट करके छोटा बना के फिर मैं इसे सॉइल में लगाऊंगी। इस साइड ड्रेसिना की दो वैरायटी दिया है फ्रेंड्स, जिनके कलर डार्क पर्पल होता है, काफ़ी सुंदर लगता है ये दोनों वैरायटी। तो ड्रेसिना की जो बड़ी लीव्स वाली प्लांट है वो तो मेरे पास था, इसके छोटे छोटे से लीव्स होते हैं, तो ये भी मुझे उन्होंने गिफ्ट किया है। और साथ ही फ्रेंड्स ये देखिए छः हैंगिंग पॉट मुझे गिफ्ट किया है उन्होंने, काफ़ी सुंदर है, पाँच इंच का ये हैंगिंग पॉट है। तो मैं अपनी गार्डन में ज़्यादातर इन छोटे छोटे हैंगिंग पॉट का यूज़ करती हूँ, जिनमें परमानेंट हैंगिंग प्लांट में लगाती हूँ और सेकुलेंट्स भी लगाती हूँ। तो आगे विंटर सीजन आने वाला है तो इन पॉट्स में मैं सेकुलेंट्स लगाऊंगी, काफ़ी सुंदर लगेंगे और कलर भी काफ़ी सुंदर सुंदर से हैं ये।
तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ फ्रेंड्स ये पॉट और ये पौधे जो मुझे मिले हैं। तो कुछ नए पौधे जब हमारे गार्डन में आते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट video में मिलते हैं फ्रेंड्स। जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।